प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, today we are doing idiom and phrases part number five, पांचवा पार्ट हम लोग कर रहे हैं और दिस इज समथिंग स्पेशल। ये जो वीडियो है ये स्पेशल होने वाली है। क्यों स्पेशल होने वाली है? Because we have already done a video related to this. ये इसके हाथ में क्या दिख रहा है, लेना कोई नहीं चाहता। दिस इज आलू, दिस इज potato. क्या ये आलू है? और आलू के ऊपर भी Phrases बन सकते हैं, Idioms बन सकते हैं। शायद ये आप नहीं जानते होंगे, लेकिन है। इससे पहले की video, that is video number, I think that was video number three. तीसरे वीडियो में आपने आलू से रिलेटेड दो idioms सीखे थे। एक क्या था बताइए जल्दी। Yes, one was hot potato. उसका क्या मीनिंग होता है नहीं मालूम। Then go to the playlist and watch that video part number three. वहां से आपको मालूम चलेगा कि आलू से क्या Idiom and Phrases बनते हैं। And the second was couch potato. दो पोटैटोज हो गए, वहां से आपको मालूम चलेगा कि इन दोनों का मतलब क्या होता है। Now we are doing part number five. ये भी आलू के ऊपर है। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? तो देखिए ये इस वाले वीडियो में आप लोग क्या सीखने वाले हैं। व्हाटएवर जो चीज़ भी मैं पढ़ाता हूँ जस्ट आप उसको नोट कर लीजिए, लिख लीजिए और लिखने के बाद प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है ना। तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा सीखेंगे। मेरे वीडियो बनाने का बस एक ही मतलब होता है कि आप सीखें। दैट शुड बी मीनिंगफुल, मतलब अर्थपूर्ण होना चाहिए मेरी वीडियोस। यहाँ पे कोई भी नौटंकी नहीं होती। And you will get all the solutions of mathematics from grade six to ten, चाहे इंग्लिश का हो चाहे मैथ्स का हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग, देखते हैं क्या है आज के आलू में। और दिस इज द playlist. ये Playlist है, जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो I collect them in a playlist so that कि एक चीज़ से रिलेटेड आपको सारी वीडियो मिल जाए। फॉर एग्जांपल अगर पहला Playlist देखेंगे तो डेली यूज इंग्लिश है, then there is the vocab by Prem Prajapati, grade twelve की जो इंग्लिश ग्रामर है, ग्रेड टेन की इंग्लिश ग्रामर है, मैथमेटिक्स है। You will get all the stuff over here. Just आपको क्या करना है, you have to go on YouTube. YouTube पे जाइए, वहाँ पे टाइप कीजिए Premgyan और वहाँ पे Premgyan का भंडार खुल जाएगा और जो भी चीज़ चाहिए वो सीख लीजिए वहाँ से, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं हम लोग। सो द फर्स्ट Idiom is drop like a hot potato. इसका मतलब क्या होता है? Drop like a hot potato का क्या मतलब होता है? देखिए ये दोनों भाई लोग क्या कर रहे हैं, nobody wants to hold this potato. ये आलू को कोई भी हाथ में नहीं लेना चाहता। इसका मतलब ये नहीं है कि potato गर्म है, ये आलू गर्म है, इसका मतलब कुछ और होता है। इसका मतलब ये होता है कि भाई समस्या से पीछा छुड़ाना। मुहावरों का आप मतलब जानते ही हैं कि नाच ना जाने आंगन टेढ़ा का मतलब ये है कि भाई काम नहीं करना चाहते, आप बहाना बना रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आंगन टेढ़ा है और आप नाचना नहीं जानते। तो इसी तरीके से drop like a hot potato, if somebody is saying that drop like a hot potato, तो इसका मतलब ये है कि समस्या से पीछा छुड़ाने वाले वाक्य का तात्पर्य है ये। तो क्या है इसका मतलब? To abandon someone or something suddenly and completely, sometimes to avoid potential problems. कि भाई किसी चीज में मतलब दिक्कत है, उस दिक्कत से पीछा छुड़ाने के लिए आप क्या करते हैं, आ, उस चीज के लिए आप क्या बोलते हैं, you say drop like a hot potato. Example देख लीजिए, I drop my renovation plans of my house like a hot potato. मैंने अपने हाउस का रेनोवेशन जो करवाना था, टूट फूट का मरम्मत करवाना था, I drop like that plan, why like a hot potato. समस्या से पीछा छुड़वा लिया, मतलब because of after finding out how much the job would cost, कि ये मतलब कितना मतलब मुझे भारी पड़ेगा, कितना पैसे लेंगे, कितना खर्चा होगा। That's why I drop this plan that I will not renovate my house. तो हम इसकी, इसके लिए हम क्या बोल सकते हैं, I drop my plan of renovating my house because like a hot potato, like a hot potato, कि भाई बस मैंने समस्या से पीछा छुड़ा लिया। The next, the next one is, दूसरा क्या है, देखिए इस दीदी को देखिए, ध्यान से देखिए इस दीदी को। अगर बोल दूं मैं कि इससे जरा कुश्ती लड़ना है तो कौन जीतेगा? यही जीतेगी, बैठ जाएगी तभी जीत जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, if somebody is saying all meat and no potato, all meat and no potato का क्या मतलब है? जैसे मोटे लोगों के लिए इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, जो लोग मोटे होते हैं उनके लिए आप कह सकते हैं that he is all meat and no potatoes. या मोटू जैसे हम बोल के किसी को चिढ़ाते हैं तो उसके लिए हम क्या बोल सकते हैं, मोटे लोगों के लिए शब्दों का इस्तेमाल। A phrase use to describe someone who is very obese, ठीक है ना, कोई ज़्यादा ही मोटा हो उसके लिए हम इस फ्रेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। For example, I am not going to play kushti with her, she is all meat and no potato, कि भाई वो बस इतनी मोटी है कि भाई उससे मैं कुश्ती नहीं लड़ सकता, लड़के देखो मालूम चल जाएगा।
And second example is football is a game of activeness, all meat and no potatoes can not play and enjoy it. जो लोग मोटे होते हैं, भारी भरकम होते हैं, वो लोग इस गेम को नहीं खेल सकते हैं। It is a game of alertness and activeness. She is all meat and no potatoes, how can we expect her participation in athlete. वो इतनी मोटी है that we can not expect that she would participate in any athletic और in any game because she is all all meat and no potatoes. आइए बात समझ में। तो idiom and phrases ऐसे ही होते हैं कि अगर उनका हिंदी शाब्दिक मतलब देखा जाए तो कुछ और निकलेगा, but they are idioms, they are मुहावरेज, मुहावरे हैं वो, तो उसका मतलब कुछ और होता है। इसके लिए आपको बस प्रैक्टिस करना पड़ेगा। Whenever you get a chance saying these sentences, just keep on saying and keep on talking, तो तभी आप सीख पाएंगे। इसको देखो, ये दीदी क्या कर रही है, देखो जरा ध्यान से देखो क्या कर रही है। माउस potato होता है, क्या होता है? Mouse potato. माउस potato का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर पे बहुत अधिक समय बिताना, कंप्यूटर पे बहुत अधिक समय बिताना। Then कोई अधिक कंप्यूटर पे समय बिताता तो उसको आप क्या कहेंगे? You will say that she is a mouse potato, कि सारा दिन कंप्यूटर में ही व्यस्त रहती है। तो माउस मतलब वो वाला जो माउस होता है कंप्यूटर एंड लैपटॉप में हम जो यूज करते हैं, that is mouse. अब a person who spends large amount of leisure और वर्किंग टाइम ऑपरेटिंग अ कंप्यूटर, अपने खाली समय का ज़्यादा हिस्सा या अपने जो काम का भी हिस्सा होता है that they use to spend on computers और laptop, then you will say that they are a mouse potato. After getting his computer as a birthday gift, she has become a mouse potato. Birthday gift में जो पापा जी ने, जो मम्मी जी ने, जो भैया ने उनको कंप्यूटर दिया था, उसके बाद she has become a mouse potato, कि उसका ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं। Idiom and phrases आप लोग एंजॉय कर रहे हैं। यदि एंजॉय कर रहे हैं तो please do subscribe it, like it and share to your friends. अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और इन जितने भी मैंने idiom and phrases बताए हैं इसके ऊपर खुद से एक सेंटेंस फ्रेम कीजिए and write down in the comment box. ज़्यादा समय नहीं लगेगा, आप कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो आपको भी कॉन्फिडेंस हो जाएगा, यस, कि भाई हम इसका यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसी उम्मीद के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं कि आप लोग लगातार देख रहे हैं, सीख रहे हैं। टिल then take care, खुश रहिए, गुड नाइट।